Hello everyone, welcome to Study Glows. मेरा नाम है डॉक्टर सरिता। दोस्तों, आज हम एक इंपॉर्टेंट थ्योरी के बारे में बात करेंगे। ये थ्योरी है theory of heartland, हृदय स्थल का सिद्धांत। वो सारे स्टूडेंट्स जिनका मेंस geography है और साथ ही वो स्टूडेंट जो कि पोस्ट ग्रेजुएशन geography से करेंगे या फिर कर रहे हैं, उनको तो theory of heartland पढ़ना ही पढ़ना है। बेसिकली ये थ्योरी जो है पॉलिटिकल geography और geopolitics का हिस्सा है। कैसे ये हिस्सा है इस बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं पॉलिटिकल geography क्या है और geopolitics क्या है, तो हम यहाँ पे कंफ्यूजन को क्लियर करते हैं। पॉलिटिकल geography जिसे राजनीतिक भूगोल कहा जाता है, पॉलिटिकल geography जो है राज्य का जो अध्ययन है, यानी कि राज्य की स्टडी, राज्य से आपका मतलब एक कंट्री से है, तो राज्य की स्टडी वो क्षेत्र के आधार पे जो जियोग्राफिकल एरिया है उसके आधार पर वो करता है, इसे हम पॉलिटिकल geography कहते हैं। जबकि geopolitics जो है क्षेत्र के आधार पर राज्य का अध्ययन करता है, यानी कि जो जियोग्राफिकल स्पेस है उसके आधार पर वो राज्य का अध्ययन करता है। ये हमारा geopolitics और पॉलिटिकल geography में डिफरेंस है। अब हम आते हैं अपनी थ्योरी पर। Theory of heartland sir Halford John Mackinder ने दिया था। mackinder, आपको मैं बता दूं कि ये लंदन यूनिवर्सिटी में geography के प्रोफेसर थे, साथ ही लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में ये डायरेक्टर थे और ब्रिटिश संसद में यानी ब्रिटिश पार्लियामेंट के ये सदस्य भी थे। इन्होंने हमेशा से ही यूरोप की जो पॉलिटिकल हिस्ट्री है उसे कॉन्टिनेंटल पावर और ओशियनिक पावर, इन दोनों के बीच एक स्ट्रगल के रूप में देखा है और अपने इसी ओपिनियन को और अपने इसी विचार को इन्होंने 1904 में the geographical pivot of history में दिया। उनका ऐसा मानना है कि जो अल्टीमेट पावर है वो डिपेंड करती है जियोग्राफिकल लोकेशन के ऊपर, किस कंट्री की जियोग्राफिकल लोकेशन कैसी है ये डिपेंड करती है कि वो कंट्री कितना पावरफुल है और आगे वो कितने देर तक अपनी सत्ता को संभाल के रख सकता है। तो उन्होंने हमेशा से ही एक स्ट्रगल के रूप में कॉन्टिनेंटल पावर और ओशियन पावर को देखा और उनका ये मानना है कि जो अल्टीमेट विक्ट्री होती है वो कॉन्टिनेंटल पावर की होती है और इसी वजह से वो एक ऐसे क्षेत्र के खोज में लग गए जो कि बिल्कुल सुरक्षित हो और जहां पे रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा हो। उनका ऐसा मानना है कि अगर कोई भी कंट्री इस तरीके के इलाके को नियंत्रण में ले लेता है, कंट्रोल कर लेता है, तो वो राज्य विश्व शक्ति के रूप में, एक वर्ल्ड पावर के रूप में स्थापित हो जाएगा। और इसके लिए mackinder ने जियोपॉलिटिकल स्ट्रेटेजी के बेस पर वर्ल्ड को चार लैंड मास में डिवाइड किया। ये है आपका दी पिवॉइट एरिया। ये जो पिवॉइट एरिया है यही बाद में जाके हार्टलैंड कहलाया। इसके बाद आपका वर्ल्ड आइलैंड आया, फिर इनर क्रेसेंट और उसके बाद से आउटर क्रेसेंट। तो आपको ये बिल्कुल याद होना चाहिए कि mackinder ने वर्ल्ड को चार लैंड मास में डिवाइड किया है, हार्टलैंड में, वर्ल्ड आइलैंड में, इनर क्रेसेंट और आउटर क्रेसेंट में।
यहाँ गिवन प्रोजेक्शन में आप देख सकते हैं कि mackinder ने अपने heartland theory को एक्सप्लेन किया है। पीवाइट एरिया आपको नजर आ रहा है जिसे हम हार्टलैंड कहते हैं। इसके जस्ट साउथ में आउटर में आपको इनर मार्जिनल क्रिसेंट नजर आ रहा है और बिल्कुल बाहर की तरफ आपको आउटर क्रिसेंट नजर आ रहा है और बगल में जो बिखरे हुए हैं ये आपका वर्ल्ड आइलैंड है। इसके बारे में हम इन चारों के बारे में जानेंगे। फिलहाल यहाँ एक और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन अराइज होता है। कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि mackinder ने अपने थ्योरी को, अपने heartland theory को एक्सप्लेन करने के लिए किस प्रोजेक्शन का इस्तेमाल किया। तो आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि mackinder ने अपनी heartland theory को एक्सप्लेन करने के लिए मर्केटर प्रोजेक्शन को यूज किया है। mackinder ने वर्ल्ड की पॉलिटिकल हिस्ट्री और जियोग्राफिकल फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए ये कंक्लूजन निकाला कि पूरे विश्व में खास करके यूरोप, एशिया और अफ्रीका को मिला के एक बहुत बड़ा लैंड मास तैयार होता है जिसके चारों तरफ कुछ बिखरे हुए आइलैंड है जैसे North and South America, Australia, Great Britain और जापान। और ये जो डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न है इन आइलैंड का, इसको ध्यान में रखते हुए mackinder ने एशिया, यूरोप और अफ्रीका के सिर्फ नॉर्दर्न पार्ट को ही वर्ल्ड आइलैंड कहा। यहाँ पे बिल्कुल ध्यान रखना है कि इन्होंने पूरा एशिया और पूरा यूरोप, पूरा अफ्रीका नहीं लिया, बल्कि इनके सिर्फ नॉर्थ पार्ट को ही इन्होंने वर्ल्ड आइलैंड कहा। और यहाँ एक और बात बता दूं कि 1919 में इन्होंने पूरे के पूरे अफ्रीका को वर्ल्ड आइलैंड में शामिल कर दिया। तो mackinder की कई बार क्रिटिसाइज भी उनको किया जाता है क्योंकि इन्होंने अपनी थ्योरी को कई बार चेंज भी किया है, यानी कि इन्होंने अपनी थ्योरी पे टाइम टू टाइम इम्प्रूवमेंट भी की है। और ये वर्ल्ड आइलैंड पूरे वर्ल्ड का two by third area occupy करता है। और वहीं अगर हम हार्टलैंड यानी पीवाइट एरिया जिसे हिंदी में धुरी क्षेत्र कहते हैं, इसके बारे में बात करें तो mackinder का ऐसा मानना था कि उन्होंने ये बताया कि वर्ल्ड आइलैंड का जो इनर लैंड मास है ये तीन तरफ से माउंटेन से कवर है और एक साइड से ये आर्टिक ओशियन, एकदम बर्फीले आर्टिक ओशियन से ये कवर है। तो ऐसे में जो ओशियन पावर है वो यहाँ पर इजीली एक्सेस नहीं कर सकती है क्योंकि जो जियोग्राफिकल कंडीशन है, जो जियोग्राफिकल लोकेशन पड़ता है इस पिवाइट एरिया का, ये बहुत ज़्यादा जटिल है। और ऐसे में कोई भी पावर, खास करके जो ओशियन पावर है वो यहाँ पर एक्सेस नहीं कर सकती है क्योंकि तीन साइड से ये माउंटेन से कवर है और एक साइड से ये आपका बर्फीला जो समुद्र है यानी कि आर्टिक ओशियन जो है उससे कवर है। तो ऐसे में कोई भी समुद्री शक्ति यानी ओशियन पावर यहाँ पर ईजिली एक्सेस नहीं कर सकती है। हार्टलैंड की सराउंडिंग्स को इन्होंने इनर या मार्जिनल क्रिसेंट कहा और खास करके वो सारे एरिया जो कि अटलांटिक ओशियन, इंडियन ओशियन और पैसिफिक ओशियन के इन्फ्लुएंस में आते हैं उनको इन्होंने इनर क्रिसेंट का नाम दिया और इसमें इन्होंने इंक्लूड किया Western Europe, West Asia, Indian subcontinents, South East Asia और ईस्टर्न चाइना को। और आउटर क्रिसेंट के बारे में बात करें तो इसमें North America, South America, Australia और इसी में इन्होंने जापान और ग्रेट ब्रिटेन समूह को भी शामिल किया। तो यहाँ पर एक और बात ये बता दूं कि mackinder ये सोचते थे कि जो ओशियन पर आधारित ब्रिटेन की शक्ति है, यानी कि ब्रिटेन चूंकि ओशियन से इन्फ्लुएंस्ड है तो इसकी पावर कॉन्टिनेंटल पावर ना होकर ओशियन पावर है, तो उनका ऐसा मानना था कि ओशियन पावर जो है ये हार जाएगी, इसका पतन हो जाएगा। लेकिन इनका ये जो सोच है ये बहुत जल्दी बदल गया। mackinder ने अपनी थ्योरी को एक्सप्लेन करने के लिए कुछ स्टेटमेंट दिए। ये क्या स्टेटमेंट है ये जानना बहुत ज़रूरी है। Whoever has control the Eastern Europe will rule the heartland. Whoever has control the heartland will rule the world island. Whoever has control the world island will rule the world. इसको हिंदी में भी मैं बता देती हूँ। इन्होंने कहा जो पूर्वी यूरोप पर शासन करता है वो हृदय स्थल को कंट्रोल करता है, जो हृदय स्थल पर शासन करता है वो विश्व द्वीप को नियंत्रित करता है, और जो विश्व द्वीप पर शासन करता है वो पूरे वर्ल्ड को कंट्रोल करता है। तो ये थी mackinder की heartland theory. लेकिन mackinder की heartland theory को बहुत क्रिटिसाइज भी किया गया। क्यों क्रिटिसाइज किया गया? क्योंकि फर्स्ट वर्ल्ड वार के टाइम जो स्थल शक्ति है यानी कि कॉन्टिनेंट पावर की जगह ओशियन पावर की जीत हुई, ओशियन पावर जीत गया और इस वजह से इसका क्रिटिसाइज बहुत किया गया। लेकिन आगे चल के जो mackinder है इन्होंने अपने हार्टलैंड की जो सीमाएं हैं, जो बाउंड्री है, उसको भी उस फेरबदल करना शुरू किया, उसको भी एक्सटेंड किया और उनका ये मानना था, फिर उन्होंने अपने स्टेटमेंट को थोड़ा सा चेंज करके ये बताया कि जो आपका हृदय स्थल है ये हमेशा नहीं जीत सकता, जो समुद्री शक्ति है यानी ओशियन पावर भी वर्ल्ड आइलैंड के अधिकतर भागों को एक्सेस कर सकती है। और आज के डेट में तो इनकी ये थ्योरी बिल्कुल भी एप्लीकेबल नहीं है, क्योंकि हमारे पास आज मॉडर्न मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है, स्पेस टेक्नोलॉजी है, डेवलप्ड मिसाइल है और हम आसानी से हार्टलैंड में एक्सेस कर सकते हैं। लेकिन इतना क्रिटिसाइज होने के बावजूद भी mackinder की heartland theory की अपनी वैल्यू है, क्योंकि आगे आने वाले जो भी स्कॉलर्स थे उन्होंने इसका स्टडी करके अपनी थ्योरीज में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट किया। इनके अगेंस्ट जो सबसे ज़्यादा फेमस थ्योरी है वो रिमलैंड की थ्योरी है। इसको हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। तो I think कि आपको हार्टलैंड की थ्योरी बहुत अच्छे से समझ आई होगी। So here is the end of this lecture. Thank you so much for your attention and support. और हाँ दोस्तों, मेरे लेक्चर्स के पीडीएफ Study Glows के टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल हैं।